हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग। आप सभी का स्वागत है Vacancy Era Education में। तो दोस्तों आज फिर से हम शुरुआत करने वाले हैं आप लोगों के लिए एक और अच्छी भर्ती के बारे में। तो दोस्तों आपने इंडियन ऑयल के बारे में अच्छे से नाम सुना होगा, अगर नहीं सुना तो आज फिर से देख लें। इसकी कुछ एक 404 पोस्टों पे ऑनलाइन फॉर्म शुरू हो चुके हैं। आज कल 21 तारीख है और ये कल से ही इसकी आवेदन प्रक्रिया शुरू हो चुकी है। अगर आपके पास आईटीआई है तो आप देखिए पूरी क्वालिफिकेशन, पूरा नोटिफिकेशन और आवेदन फॉर्म, फॉर्म कैसे फिल करेंगे ऑनलाइन, ये भी आपको अपडेट मैं देने वाला हूँ। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले आप सभी को बता दें, अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं Vacancy Era Education में, तो वो छात्र अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सबसे पहले सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को ऑन करें, आने वाले लेटेस्ट नोटिफिकेशन सबसे पहले आप प्राप्त कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। आज हम बात कर रहे हैं इंडियन ऑयल के ऊपर। तो दोस्तों सबसे पहले आपको हम लेके चलेंगे इसके ऑफिशियल नोटिफिकेशन में, फिर हम बात करेंगे आवेदन यानी कि ऑनलाइन फॉर्म कैसे करेंगे, तो यानी कि सारी बातें हम करेंगे। इसके अंदर I T I, N C V T पास या एस सी वी टी, इसके अंदर ट्रेडें हैं, रिलेटिव ट्रेडों के अनुसार आप नौकरी करेंगे। कैसे करेंगे ये भी हम आपको दिखाने वाले हैं। तो चलती है दोस्त, चलिए दोस्तों देखते हैं आखिरकार क्या पोस्टें हैं क्या नहीं है आप लोगों के लिए। जैसे कि दोस्तों अगर आप इसका ऑफिशियली नोटिफिकेशन प्राप्त करना चाहते हैं तो आप खुद भी और स्वयं भी देख सकते हैं, आवेदन कर सकते हैं। आवेदन कैसे करेंगे ये भी आपको हम बताएंगे। देखिए यहाँ पे स्टार्टिंग में हेडलाइन में थोड़ा सा आपको यहाँ पे देखना होगा, और जो यहाँ पे लिखा हुआ है कि, अ, इम्पोर्टेंट एम्प्लॉय न्यूज है या फिर 21 और 27 मार्च के बीच, यानी कि आपके पास इतना ही समय होगा, 21 और 27 मार्च के बीच आप इसमें आवेदन करने का टाइम आपको दिया जाएगा। तो दोस्तों ये देखिए इसका, अ, note, notification Indian Oil Marketing Division of East Railway के, ओ, सॉरी, ऑयल के अकॉर्डिंग नॉर्थ के अनुसार टेक्निकल और नॉन टेक्निकल, अ, एप्लीकेशन की, की जा रही है, यानी कि, अ, टेक्निकल और नॉन टेक्निकल पोस्टों पे आप लोग आवेदन करेंगे। इंडियन ऑयल कॉरपोरेट लिमिटेड का communication under in Indian force guard और कंपनी मैनेजमेंट सिल्क ब्लू अनुसार ये आप लोगों के अप्रेंटिस और, और टेक्निकल और non technical apprentice location state east यानी कि ईस्ट इंडियन यानी कि वेस्ट बंगाल, बिहार, उड़ीसा, झारखंड, असम में आपकी जॉब होगी। तो दोस्तों इस बात से ये क्लियरिटी हो चुकी है कि ये अप्रेंटिस की है नॉन और, और नॉन टेक्निकल और टेक्निकल, यानी कि नॉन टेक्निकल में आई दसवीं पास वाले, और जबकि हम बात करें टेक्निकल डिपार्टमेंट की तो आईटीआई वाले स्टूडेंट आवेदन करेंगे। लोकेशन की बात करें स्टेट ईस्टर्न, ईस्टर्न रेलवे यानी कि जो ईस्ट इंडियन है तो ईस्ट इंडिया के अकॉर्डिंग जैसे कि वेस्ट बंगाल, बिहार, उड़ीसा, झारखंड, असम, इन क्षेत्रों में आपको अप्रेंटिस करना होगा। अप्रेंटिस सबसे पहले हम बात करें इसके अंदर प्रोवाइड नंबर अप्रेंटिस कोड जो टेक्निकल पोस्टें हैं उनके लिए, तो इसमें trade feeders, electricals, electrical mechanicals, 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 diesel mechanical, trade mechanicals, apprentice, electronic institute, civils, electricals branch, data entry operator, जो भी आपकी क्वालिफिकेशन है यहाँ पे सारी आपके सामने रखी गई है। फर्स्ट ऑफ ऑल इसमें मैट्रिक के साथ आईटीआई, एनसीवीटी, एससीवीटी का सर्टिफिकेट, पोस्ट नंबर 12, टोटल वैकेंसी 71, जनरल की 28 है, जबकि ईडब्ल्यूएस की 7 पोस्टें, एससी की 16 पोस्टें, एसटी की 4 पोस्टें, ओबीसी की 16। इसी दौरान हम नेक्स्ट पोस्ट की बात करें डिप्लोमा वाले छात्रों की, इसमें पोस्ट यानी कि जो आपका अपेयरिंग करना होगा, आपको अप्रेंटिस करनी होगी 12 मंथ यानी कि 1 ईयर की होगी। टोटल 90 पोस्टें दी हुई है, जिसमें जनरल की 38 पोस्टें हैं, जबकि एससी की 21 पोस्टें हैं, एसटी की 5 पोस्टें हैं, ओबीसी की 20 पोस्टें इसमें दी हुई है। इसी दौरान हम बात करें दसवीं सिर्फ और दसवीं छात्रों के लिए नॉन टेक्निकल, तो इसमें आपको सिर्फ यानी कि 15 मंथ यानी कि 15 मंथ तक आपको उसमें काम करना होगा। टोटल पोस्टें छः हैं, जिसमें S C S T category भी इंक्लूड की गई है। इसी दौरान हम फिर से आईटीआई की बात करें तो दोस्तों ये एक साल का होगा, 18 पोस्टें दी हुई है, वही डिप्लोमा वाले छात्र, वही ये सारी पोस्टों का विवरण, एक एक पोस्ट का विवरण आप लोगों के सामने यहाँ पे रखा गया है। तो दोस्तों अगर आप इसमें आवेदन कर सकते हैं तो आवेदन कीजिए और 404 पोस्टों पे आप अप्रेंटिस कर सकते हैं 1 ईयर तक। अब सवाल ये होगा कि हम अगर आई जो करना चाहते हैं, जैसे कि 10वीं पास हैं, इसमें दोस्तों सीधी सिंपल बात कही जाए तो आपके पास 10वीं होना ज़रूरी है। 10वीं पास वाले छात्र इसमें अप्रेंटिस कर सकते हैं। साथ ही इसमें आप आईटीआई वाले हैं वो छात्र आवेदन कर सकते हैं। साथ ही 3 वर्ष का जो डिप्लोमा है वो छात्र इसमें आवेदन कर सकते हैं। तो यानी कि तीनों कंडीशन, तीनों क्वालिफिकेशन वाले छात्र इसमें आवेदन कर सकते हैं। आवेदन करने की प्रक्रिया इसकी शुरू हो चुकी है। आपको मैं ऑनलाइन फॉर्म फिल करना भी बताऊंगा, कैसे फिल करेंगे वो भी आपको हम अपडेट देंगे। बस आपको ध्यान रखना होगा, होगा जिस पोस्ट के लिए आप आवेदन कर रहे हैं वो ट्रेड आपकी है या नहीं है, तो इसके अनुसार आप आवेदन करेंगे। अब आपके मन में एक सवाल और उठ रहा होगा कि हम इसमें अप्रेंटिस करेंगे तो क्या हमें सैलरी मिलेगी? सैलरी ज़रूर दी जाएगी आपको। सैलरी 1 ईयर यानी कि 12 मंथ तक आप इसमें काम करेंगे तो आपको 12 मंथ के अनुसार सैलरी दी जाएगी। थोड़ी सी एक बार मैं सैलरी के बारे में चर्चा करने से पहले मैं यहाँ पे बता दूँ आपको एज लिमिट के बारे में, तो 18 तो मैक्सिमम होगी और 24 वर्ष और रिजर्वेशन की बात करें तो 30 वर्ष तक के छात्र इसमें आवेदन कर सकते हैं। इसी दौरान अब हम बात करें कंटिन्यू अपनी जो सैलरी की बात कर रहे थे हम, तो दोस्तों सैलरी इसमें क्या होगा कि आप लोगों के लिए 9000 से 8000 यानी 8000 से 9000 तक आपको सैलरी दी जाएगी। यानी कि आपकी जो आ, ये सैलरी आपको इसके अकॉर्डिंग पर मंथ के अनुसार दी जाएगी। अब हम बात करें डाटा रिकॉर्ड सेंटर, आपको जब कब तक फॉर्म फिल करना है, आपको फिल करना है 31 मार्च 2020 तक आपको कंप्लीट ही इस फॉर्म को जमा करवाना है। अब दोस्तों फॉर्म फिल करने के बाद आप लोगों के पास टेस्ट होगा, रिटन टेस्ट होगा, 90 मिनट का होगा। 90 मिनट में आपको 100 क्वेश्चंस करने होंगे। 100 क्वेश्चन करने के बाद आपके पास कैसे होंगे, जैसे कि जर्नल के क्वेश्चंस होंगे, जर्नल अरेंजमेंट और जो भी आपके हैं 30 क्वेश्चन, रीजनिंग के 30 क्वेश्चन होंगे, बेसिक इंग्लिश लैंग्वेज के 40 क्वेश्चन होंगे। ट्रेड अप्रेंटिस डाटा एंट्री की हम बात करें, अगर डाटा एंट्री पे आप आवेदन करने हैं तो 25 क्वेश्चन, 25 25 क्वेश्चन होंगे। अब हम बात करें उन स्टूडेंटों की आ, उन स्टूडेंटों की जिनके पास ट्रेड है और अप्रेंटिस करना चाहते हैं, जैसे fitters, electricals, mechanicals, diesel mechanical, instrument, इन पोस्टों के लिए आप आवेदन कर सकते हैं। तो आपके रिलेटिव ट्रेड के अनुसार 40 क्वेश्चंस हो गए। जो आपकी ट्रेड है उसके 40 क्वेश्चंस आएंगे, रीजनिंग के 20 क्वेश्चंस आएंगे, जीके के 20 क्वेश्चंस आएंगे, इंग्लिश के 20 क्वेश्चंस आएंगे, ऐसे करके 100 क्वेश्चन हो जाएंगे और 90 मिनट का पेपर होगा। तो इसी दौरान पासिंग नंबर लाने होंगे 35% 40% से ऊपर, तब जाके आप इसमें पास होंगे। मेरिट लिस्ट के अनुसार आपको चयनित किया जाएगा। तो दोस्तों I hope कि ये पूरी अपडेट मैंने आपको दे दी है। एप्लीकेशन फ़ीस की बात करें तो दोस्तों किसी प्रकार का कोई एप्लीकेशन चार्ज आपसे नहीं लिया जाएगा, बिल्कुल फ्री है, फ्री और ऑल इंडियन है, भारत के किसी भी क्षेत्र से हैं तो आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। अगर इसके बाद आपको किसी और प्रकार की समस्या हो या फिर आप सोच रहे हैं कि क्या होगा, इसमें कोई भी सवाल हो आपका, तो आप हमें कमेंट में लिख सकते हैं और सवाल का जवाब ले सकते हैं। मैं आपको इसका, इस नोटिफिकेशन का लिंक आपको नीचे बॉक्स में यानी कि प्रोवाइड करवा दूंगा, जिससे आप लोग पता कर सकते हैं। और साथ ही आपको ऑनलाइन करने की प्रक्रिया और फिल फॉर्म फिल करने की प्रक्रिया का लिंक भी आपको नीचे दिया जाएगा, जहां से आप लोग आसानी से आवेदन कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही, अगली भर्ती के साथ फिर से शुरुआत करेंगे। Thank you दोस्तों, जय हिंद दोस्तों।